स्टूडेंट्स, मैं हूं Mudita और मेरे साथ आज हम सॉल्व करेंगे सामाजिक विज्ञान की कार्यपत्रक पंद्रह। class 9. ये आपकी Worksheet 10 August के लिए है और यहाँ पे हमारा चैप्टर चल रहा है जिसका नाम है भारत का भौतिक स्वरूप। आपकी बुक है भूगोल, भूगोल का ये चैप्टर है भारत का भौतिक स्वरूप जो आपका टर्म वन में आएगा। तो आज हम पढ़ेंगे उप विषय तटीय मैदान। तो भारत के जो तटीय मैदान है उसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं, जो दो भागों में विभाजित है, पूर्वी तटीय मैदान और पश्चिमी तटीय मैदान। तटीय मैदान की कुल लंबाई इकसठ सौ किलोमीटर है। यह मैदान प्रायद्वीपीय पठार और सागरीय क्षेत्रों के बीच स्थित है, यानी प्रायद्वीप के जो पठार हैं और दूसरी तरफ हमारा सागर है, यहाँ पे ये मैदान स्थित है। विशेषताओं के आधार पर इसे पश्चिमी और पूर्वी तटीय मैदानों में विभाजित किया गया है। अगर आप भारत का मानचित्र देखेंगे तो ये हमारा होता है पूरब, हमेशा मानचित्र को उत्तर दिशा की ओर करके देखना होता है। ये हमारा होता है पश्चिम, ये होता है उत्तर और ये होता है दक्षिण, ठीक है। सो देखिए हमारा जो ये कोस्टल प्लेन है, कोस्टल प्लेन जिसे बोलते हैं ना, जहाँ पे ये गुजरात से लेकर इधर हमारा उड़ीसा जो समुद्र तट से लगा हुआ, तो पश्चिम में जो है वो हमारा क्या है, पश्चिमी तटीय मैदान, और जो पूरब में है वो ये वाला क्षेत्र, वो पूर्वी तटीय मैदान। अब हम इसको समझते हैं, यहाँ पे इसका अंतर दे रखा है। पूर्वी तटीय मैदान जो मैंने आपको जैसे कि बताया कि जो आपका इंडिया का कोस्टल रीजन है, पूर्वी वाला, ठीक है, और पश्चिमी वाला, तो ये उत्तर दक्षिण, ये आपका पूर्वी हो गया, ये पश्चिमी हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से ये पूर्वी, ये पश्चिमी, इस तरीके से ध्यान रखेंगे। पूर्वी तटीय मैदान पूर्वी घाट और बंगाल की खाड़ी के बीच स्थित है। तो यहाँ पे आपका क्या है, इस ओर बंगाल की खाड़ी है। पश्चिमी तटीय मैदान पश्चिम घाट और अरब सागर के बीच स्थित है, और इस साइड हमारा क्या आता है, अरब सागर आता है। इसके बाद अगर पूर्वी तटीय मैदान की बात करें, इसके दो भाग, उत्तरी भागों को उत्तरी सरकार, जबकि दक्षिण भाग को कोरमंडल तट के नाम से जाना जाता है। जो हमारा पूर्वी तट है, इसके इसके बोल रहे हैं उत्तरी भाग को, जो अब यहाँ पे देखिए उत्तर और दक्षिण, ये आपका उत्तर हो गया दक्षिण, जो ऊपर का भाग है इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं उत्तरी सरकार। इसे आप मैप में ज़रूर देखें, मैं भी आपको दिखाऊंगी। और नीचे के दक्षिण वाले भाग को कोरमंडल बोलते हैं, ठीक है। अगर हम पश्चिमी तट की बात करें तो इसके तीन भाग हैं, जहाँ पे कोंकण, मध्य कन्नड़ और दक्षिण मालाबार, जो ये वाला भाग है ये हमारा तीन पार्ट्स में डिवाइड है। यह अपेक्षाकृत अधिक चौड़ा, जबकि चौड़ाई लगभग 80 किलोमीटर से 100 मीटर है, ठीक है। इसके अलावा ये अनेक नदियों, यहाँ पे हमारी पूर्वी तट में नदियाँ आती हैं, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी। मुख्य नदियाँ पूछेंगे कि पूर्वी तट की मुख्य नदियाँ कौन है, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी। तो कृष्णा, कावेरी, महानदी, गोदावरी, ऐसे ध्यान रखेंगे। ये नदियाँ डेल्टा बनाती हैं, जो नदियाँ गिरती हैं वो डेल्टा का निर्माण करती हैं। खारे पानी की सबसे बड़ी झील चिल्का झील उड़ीसा में स्थित है। इसके बाद पश्चिम तट में अगर हम बात करें तो इसकी चौड़ाई आपको दे रखी है 10 से 15 किलोमीटर। अधिकतम चौड़ाई गुजरात में नर्मदा और ताप्ती के मैदान में है। इसके अलावा यहाँ पे दे रखा है जबकि गोवा, कर्नाटक के तटीय मैदान कम चौड़े हैं।
ठीक है, यहाँ नर्मदा में तापी जैसी नदियाँ बहती हैं और यहाँ नदियाँ परचुरी सॉरी सेंचुरी बनाती हैं और यहाँ पे क्या बनाती हैं, डेल्टा बनाती हैं, एस्चुरी बनाती हैं। इसके बाद हमारा जो है क्वेश्चंस इन्हीं के आधार पे दिए हुए हैं। पहला प्रश्न दिया है, पश्चिमी तटीय मैदानों के तीन भाग कौन-कौन से हैं, उनके नाम बताने हैं। इसके बाद पूर्वी तटीय मैदान पर अधिकतर पतन कृत्रिम क्यों है? कृत्रिम का मतलब होता है जिसे इंसान बनाते हैं, हिंदी में, इंग्लिश में अगर हम बोलें तो मैन मेड, और प्राकृतिक होता है जो अपने आप से है। उसके बाद थर्ड में बोला है पश्चिम तटीय मैदान और पूर्वी तटीय मैदान में अंतर स्पष्ट करिए, दोनों में अंतर बताइए। फोर्थ में बोला है भारत के राजनीतिक मानचित्र पर पूर्वी तटीय और पश्चिमी तटीय मैदानों को दर्शाइए। तो चलिए सॉल्यूशन देख लेते हैं कैसे करेंगे। सॉल्यूशन करें उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को ज़रूर लाइक, शेयर और कमेंट करें। साथ में अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कोई भी वीडियो अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। आपको वन डे बिफोर, एक दिन पहले ही सारे वीडियो प्रोवाइड कर दिए जाते हैं। पहले प्रश्न में हमसे बोला है कि पश्चिमी तटीय मैदान के तीन भाग, तो तीन भाग कौन-कौन से हैं? कोंकण, मध्य में कन्नड़ और दक्षिण में मालाबार तट। इसके बाद दूसरे में आपसे बोला है पूर्वी तटीय मैदान पर अधिकतर पतन कृत्रिम क्यों है, मैन मेड क्यों है, इसका रीजन पूछा है। तो पूर्वी तटीय मैदान अत्यधिक अवसाद के निक्षेपण के कारण प्राकृतिक बंदरगाहों, पतनों के विकास के अधिक अनुकूल नहीं है, इसलिए इस तट पर कृत्रिम पतन ही पाए जाते हैं। ठीक है, यहाँ पे बंदरगाह बनाना प्राकृतिक रूप से नहीं है, इसलिए यहाँ पे क्या है, कृत्रिम पतन ही पाए जाते हैं। इसके बाद अगला जो प्रश्न है, यहाँ पे आपको डिफ्रेंशिएट करना है। जब भी आपसे अंतर लिखने को बोलेगा इस तरीके से आप लाइन खींचेंगे, यहाँ पे लिखेंगे पूर्वी तटीय मैदान, यहाँ लिखेंगे पश्चिमी तटीय मैदान। पहला है पूर्वी तटीय मैदान हमारा पूर्वी घाट बंगाल की खाड़ी में स्थित है। पश्चिमी तटीय मैदान पश्चिम घाट और अरब सागर में स्थित है। यहाँ नदियाँ क्या बनाती हैं, डेल्टा, जबकि यहाँ एस्चुरी बनाती हैं। यहाँ अपेक्षाकृत अधिक चौड़ा 80 किलोमीटर से 100 मीटर तक है और यहाँ पे आपका 10 से 15 किलोमीटर तक है। तो ये तीन अंतर आप लिख देंगे। अगले क्वेश्चन में बोला है कि भारत के राजनीतिक मानचित्र पर पूर्वी तटीय मैदान और पश्चिम तटीय मैदान को दर्शाइए। तो भारत का आप एक राजनीतिक मानचित्र ले लेंगे, इस तरीके से आप यहाँ पे लोकेट करेंगे। ठीक है, यहाँ पे आप इस तरीके से लोकेट करेंगे कि ये आपका तटीय मैदान है, ठीक है, और ये आपका उत्तरी सरकार मैदान है और उत्तरी सरकार मैदान, यहाँ पे आपका क्या हो गया, कोरमंडल तटीय मैदान। इसके बाद यहाँ पे देखिए मालाबार तटीय मैदान, कोंकण और काठीवाड़ा। ठीक है, तो इस तरीके से आप इसको लोकेट करेंगे। तो आपको एक ब्लैंक मैप लेना है और इस रीजन को आपको ऐसे लोकेट करते हुए यहाँ पे तीनों नाम को लोकेट करेंगे और इस तरीके से इसको मेंशन करके दिखाएंगे। सो ये थी आप आज की आपकी सिंपल सी Worksheet. आई होप आपको चैप्टर समझ में आ रहा होगा। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, इस तरीके का बेल आइकन होगा उसको प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दें।